दोस्तों नमस्कार Be Your Money Manager में एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके financial सफर को सुहाना बनाने के लिए एक और एपिसोड लेकर हाजिर हूँ मैं यानि आपका मनिमित्र रजनीस कांत आज इस एपिसोड में हम आपको बताएंगे SIP यानि Systematic Investment Plan हिंदी में कहें तो प्रनाली बद्ध निवेस योजना क्या है और आप इसका कैसे फाइदा उठा सकते हैं तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि SIP है क्या SIP Mutual Fund का ही एक विकल्प है Mutual Fund में निवेस करने के कई विकल्प है उनमें से एक विकल्प है SIP इसमें आप एक मुस्त रखम न रगाकर हर महिने या हर तिमाही की खास तारी को पैसे लगाते हैं आप 500 या 1000 रुपे के साथ भी इसमें निवेस शुरू कर सकते हैं SIP के जरिये आप अपने Long Term, Medium Term और Short Term के Investment Goal हासिल कर सकते हैं आपको घर खरिदना हो, आपको कार खरिदनी हो, आपको विदेश में Share करना हो, आपके बच्चे को पढ़ाना लिखाना हो, आपको Retirement Fund बनाना हो, आपके हर सपने को साकार करता है SIP SIP के जरिये आप संपत्ति का निर्वान कर सकते हैं, संपत्ति की सुरक्षा कर सकते हैं, और अगर हर महीने आपको एक नियमित आये चाहिए, या अतिरिक्त आये चाहिए, तो भी SIP आपको इस काम में मदद करता है तो अब तो आप SIP के फाइले समझ गए होगे, अब आप जानना चाहते होंगे इसमें निवेस कैसे किया जाए, तो इसमें निवेस आप दो तरीके से कर सकते हैं, आफलाइन भी और आउनलाइन भी, आफलाइन में आप क्या करें, जो मार्केट रिगुलेटर से भी रिजि कमपनी होती है, वहाँ से संपर करें और SIP में निवेस शुरू कर सकते हैं, दूसरा हुआ ऑनलाइन, ऑनलाइन के जरिये आप जो AMCs, जिसे जो fund houses कहलाते हैं, या फिर mutual fund कमपनीया होती हैं, उनके website पर जाकर के आप SIP खरीच सकते हैं, दूसरा ऑनलाइन के जरिये ही, जो mutual fund distribution companies होती है, उनकी websites के जरिये भी आप SIP में निवेस कर सकते हैं, तो SIP निवेस कैसे करें, SIP में निवेस करने क्या फायदे हैं, ये तो आप जान चुका है, अब आप सोच रहे होगे कि भई आप इसमें निवेस कैसे करें, क्या तरीका होता है, तो इसके लिए आपको सबसे पहले SIP फोर्म भरना होगा, जिसमें आपको ये जानकारी देनी होगी, कि आप कौन से ये स्किम में पैसे लगाना चाहते हैं, दुसरा, आप अपने बैंक एकाउंट जो कि आपके SIP निवेस, SIP से जुड़ी हो, उसको आउटो डेविट, यानि स्वाचा पैसे निकालने क अनुमाती देनी होगी, तिसरा, जिस स्किम से आपका बैंक एकाउंट जुड़ा हुआ हो, उसको ECS यानि इलेक्ट्रोनिक क्लियरिंग सर्विस काधिकार देना होगा, इसके अलाबा, आपसे जो भी डॉकुमेंट्स मांगे जा रहे हैं, SIP में निवेस करने के लिए, वो फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने के लिए, देखते रहे हमारा यूटूब चैनल, Be Your Money Manager, और पढ़ते रहे हमारा हिंदी फाइनेंशियल ब्लॉग, beyourmoneymanager.blogspot.com, और हाँ, हमारे इस यूटूब चैनल को लाइक करना, सबस्क्राइब करना, और शेयर करना मत भूलि नमस्कार